अब यह कहना गलत नहीं होगा कि चाहे कोई भी आ जाए चाहे कोई कुछ भी कर ले अब जनक ही शोज जीतेगे क्योंकि जनक को शोज जिताने के लिए किसी का सपोर्ट की ज़रत नहीं है ना ही आदिति कपूर की सपोर्ट है ना ही अनिरुद की सपोर्ट है ना ही गुर्जी यानि रुद्रपदाप सिंग की जोरत है क्योंकि भाई किसी और का हाथ है जहनक की पर और वो आशिरवात दिया है चैनल की हैड अधिती मैडम ने अधिती मैडम के एक फिर से शो में एंट्री होने वाला है जीते बीते एपिसोड में जिस तरीके सुनों ने आकर जहनक को वा यानि कुल मिलाकर इस बार जहनक के साथ कोई वाड रो माल फंक्शन कोई अनुहोनी कोई दुरगटना ने सीधे सीधे उसी को दुनिया से उपर पहुचाने की बात की जारी है नमस्का दोस्तों आप सभी के स्वागत टेम समुडिया में जहाँ पर मैं वेनिकुमार आपके अपने पसितर शो जहनक से जुड़े एक और अपडेट को लेकर आप सभी के सामने आज रो जहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अब जहनक की जिन्दिगी और जहनक का सफर कुछ और ज्यादा ही कठिन दायाख होने वाला है क्योंकि अभी तक जहनक ने जो भी भी किसका सामना किया था वो सिफ मात्र एक चोटास वहम था एक चोटी सी गल्तिया थी एक चोटी सी बादाई थी क्योंकि अब असलियत में जहनक के सामने मुसीबति आने वोली है बहूत बड़ी और पहारों चटानों जैसे बड़ी-बड़ी किसे लडने पार हो, तो उसे जान से मार दो, कहां के उसूल है भाई याप चलो यह भी कोई ना कोई प्रिज भूशन नहीं बोला होगा, लेकिन प्रिज भूशन ही नहीं, मलकि कहानी में तब आएगा दोस्तो जब यहां पे असलियत में आने वाले है अर्षि जाला क्योंकि अर्शी और सृष्टी जो आगे अब ऐसे में यह कहना के लटनी होगा कि कैसे जहनक अब इन सभी से लड़कर अपने सफर को आगे तैय करती है और कैसे अपने इन सभी को डील करके आगे करती है यह तो देखना वाक्य दिल्चस्प होगा लेकिन एक बात बहु अच बन चुका है और जहनक के साथ यदि अधिती माडम खड़ी है तो यकीन मानों जहनक को कोई कुछ निए कर सकता है बेशा की अनुरुद के सपोर्ट रहेगा मैं यह नहीं बोरे कि सपोर्ट नहीं रहेगा अनुरुद सपोर्ट करेंगे और रुदरपताप सिंग तो प्यूट कर रहा हूं मैंने अपने आपके लिए कुछ किया तो जहनक तुम्हारे उपर मुझे फक्र होगा यदि तुमने विनिंग ट्रॉफी हासिर कर ली और बेशा कि जहनक को विनिंग ट्रॉफी जीतने से कोई रोग नहीं सकता है यह बात जग जाहिर है और जब आपके जैसे फैंस हो तो जहनक के साथ दुवाय तो जुड़ी जाती है तो दोस्तो यह थी आज कि आपके पसंदा शो जहनक जुड़ी एक और बहुत बड़ी खास रिपोर्ट मैं उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छे लोगी वीडियो के लाइक करे शेयर करे और सब्सक तक और उसी का अनुसार हम पहुंचाएंगे जहनक को फाइनस में और बेशागी मिलते हैं आपके साथ रगली रिपोर्ट में तब तो ने ख्याल रखे बाई बाई टेक केर और स्क्रीन पर मौज दिन्यों उसको जरूर देखते रहे बाई बाई